और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं unit vectors along the radius and tangent. This is the third lecture on circular motion. और पिछले वीडियोस में हम लोगों ने बात कर लिया था बेसिक्स ऑफ circular Motion और यूनिफॉर्म circular Motion और non-uniform circular Motion, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो चलिए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए और इसे अपने दोस्तों को प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा इस वीडियो को। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, unit vectors along the radius and tangent, ठीक है, मीन्स एक यूनिट वेक्टर हमें रेडियल, रेडियल डायरेक्शन में चाहिए, रेडियली और डायरेक्शन में, और एक टेंजेंट डायरेक्शन में, ठीक है। तो देखिए यूनिट वेक्टर का बेसिकली यूज़ क्यों होता है, डायरेक्शन को डिनोट करने में, ठीक है, डायरेक्शन डिनोट करने में। सो, पहले कुछ टर्म्स देख लेते हैं। सो ई आर जो वेक्टर है वो क्या हम लोग लेंगे, radial unit vector means centre to its peripheral. तो ये क्या हो गया, रेडियल वेक्टर, जो एक यूनिट वेक्टर, ई आर क्या है, unit vector outside the means outside the peripheral, और ये ई टी क्या है, tangential unit वेक्टर, ठीक है, tangential unit वेक्टर। इन दोनों को डिराइव करके अब हम देखते हैं। तो चलिए, किसी टाइम टी पर ये थीटा एंगल मान लिया हम लोगों ने डिस्प्लेस किया होगा, सो इस पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा, थीटा एंगल है तो आर कॉस थीटा और आर साइन थीटा, ठीक है, आर कॉस थीटा और आर साइन थीटा। तो एक्स में क्या हो जाएगा, आर कॉस थीटा, और वाई में क्या हो जाएगा, आर साइन थीटा, ठीक है, इतना समझ में आया। सो कोऑर्डिनेट निकल गया तो इसका पोजीशन वेक्टर निकल जाएगा, मीन्स ओपी वेक्टर, मीन्स जो हम लोगों ने रेडियल वेक्टर लिया, ठीक है। तो इसका डायरेक्शन भी देख लीजिए, सेंटर टू इट्स पेरिफेरल, ठीक है, उस पॉइंट की तरफ। तो ये पोजीशन वेक्टर क्या हो जाएगा, आई कैप जे कैप लगा देंगे, means R cos theta I cap plus R sine theta J cap, R vector मिल गया हमें। तो ये तो आर वेक्टर ना है, हमें क्या चाहिए, unit vector, means E R चाहिए हमें, unit vector, radially unit vector. तो देखिए आर वेक्टर में दो चीज़ें होंगे, हम लोगों ने निकाल के देखा था अपने वेक्टर सीरीज में कि यूनिट वेक्टर कैसे निकालना है। सो वेक्टर में दो चीज़ होते हैं, उसके मैग्नीट्यूड और उसका डायरेक्शन। इसी डायरेक्शन को हम लोग क्या कह देते हैं, ई आर, ठीक है। So E R is equal to क्या होगा, R vector divided by its magnitude. तो आर वेक्टर क्या है, ये है, तो इसमें से हम लोगों ने सिंपली आर कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बचा, cos theta I cap plus sine theta J cap divided by इसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, रूट ओवर इतना स्क्वायर प्लस इतना स्क्वायर का सम, ठीक है। तो देखिए ई आर कैप क्या हो जाएगा, आर कॉमन ले लिया और ये cos theta I cap plus sine theta J cap divided by, इससे सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा, आर से आर कैंसिल हो जाएगा और हमें मिल जाएगा यूनिट वेक्टर, क्या मिल जाएगा, cos theta I cap plus sine theta J cap. तो रेडियल यूनिट वेक्टर क्या हो गया, ई आर जो कि होगा cos theta i cap plus sine theta j cap, ठीक है, at an angle theta. Theta change करेगा तो इसका वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं। तो चलिए रेडियल वेक्टर हम लोग निकाल लिया, अब tangential unit vector निकालते हैं। तो देखिए tangential unit vector के लिए तो तरीके हैं, लेकिन इसे जल्दी से कैसे निकाला जाए। तो देखिए टेंज-, radial unit vector, radius और टेंजेंट दोनों एक दूसरे पे परपेंडिकुलर होता है, मीन्स 90 डिग्री पे होता है, है ना, और वेलोसिटी भी परपेंडिकुलर होता है रेडियस पर, ये भी आप लोगों ने देख रखा है। तो देखिए क्योंकि ये दोनों परपेंडिकुलर होता है ना, तो इन दोनों का स्लोप का प्रोडक्ट मीन्स इसका स्लोप अगर एम वन है और इसका स्लोप अगर एम टू होगा तो दोनों का प्रोडक्ट होना चाहिए ये M one into M two equal to minus one आना चाहिए। तो देखिए सिंपली क्या करेंगे, तो इसका स्लोप क्या होगा, इसका स्लोप आपको देखेंगे तो क्या आएगा, tan theta sine theta upon cos theta, means tan theta आएगा। तो इसका क्या आना चाहिए, one by tan with minus sine means minus cos theta, ठीक है। समझने की बात बस ये है कि अगर हमें स्लोप चेंज करना ना तो सिंपली इसके जो कॉफिशिएंट है इसे एक दूसरे को चेंज एक्सचेंज कर देंगे, मीन्स साइन थीटा यहाँ पर आ जाएगा आई कैप और कॉस थीटा क्या हो जाएगा जे कैप। इतना समझ में आया। अब माइनस की बात है क्योंकि प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, means M one M two क्या होगा माइनस वन, तो ये तो टेन है तो इसे माइनस बनाना, मीन्स किसी भी एक में माइनस लगा देंगे, बट ऐसे ही नहीं लगा देंगे। टेंजेंट वे-, जो टेंजेंट यूनिट वेक्टर है वो कैसे है, tangential unit vector इस डायरेक्शन में है, सो इसका कौन सा कंपोनेंट नेगेटिव लेंगे ये देखते हैं। तो देखिए अगर इसे हम रिजॉल्व कर लेंगे तो क्या देखेंगे कि जो इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट आएगा, जो एक्स में इसका इमेज आएगा वो माइनस एक्स की तरफ है, मीन्स इसका क्या कौन सा कंपोनेंट नेगेटिव होगा, आई कैप वाला, तो minus sine theta i cap और इस, ये क्या हो जाएगा plus cos theta j cap, ठीक है, याद रह जाएगा, मीन्स tangential unit vector. और नहीं इसे मेथड में भी जानना बहुत ज़रूरी है, तो चलिए इसे मेथडली जान लेते हैं। तो देखिए circular Motion कर रहा है, कोई पॉइंट पी पे हम लोग देख लेते हैं एट एन एंगल थीटा, तो ये थीटा है तो ये एंगल क्या हो जाएगा, ये पी पॉइंट है, वेलोसिटी टेंजेंशियल है, है ना, तो ये थीटा होगा तो ये भी थीटा हो जाएगा अल्टरनेट एंगल से। तो देखिए ये वी है, यहाँ पर हम लोगों ने इसे डिनोट कर दिया टेंजेंट वेक्टर को। तो देखिए ये क्या हो जाएगा थीटा, तो ये क्या होगा 90 माइनस थीटा, और ये वर्टिकल के साथ कितना बना लेगा थीटा, ठीक है, इसका मैग्नीट्यूड यूनिट हम लोगों ने ले लिया, तो इसे अब रिजॉल्व कर लेंगे। सो एक्स के तरफ क्या आ जाएगा वन साइन थीटा और वाई की तरफ क्या आ जाएगा वन कॉस थीटा। तो एक्स की तरफ क्या आ गया माइनस एक्स की तरफ आया ना, ये माइनस एक्स का होगा और ये प्लस एक्स, तो एक्स का कंपोनेंट क्या आ जाएगा माइनस साइन थीटा, एक्स की तरफ है तो आई कैप, और, और ऐसे भी देख सकते हो माइनस एक्स में क्या होता है minus i cap plus cos theta पॉजिटिव वाई है तो जे कैप, ठीक है। और नहीं तो एक और तरीका, यहाँ पर आपको नहीं अच्छा लग रहा तो यहाँ पर कर लेते हैं। तो यहाँ भी अगर देखेंगे तो क्या हो जाएगा, ये थीटा है और ये पूरा 90, तो ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा और ये दोनों परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि ये इसके साथ 90 था ना, तो ये भी इसके साथ 90 होगा, तो ये 90 माइनस थीटा तो ये थीटा। और फिर जो हम लोगों ने वहाँ किया था यहाँ पर कर सकते हैं, वन है और ये थीटा, तो वन कॉस थीटा इधर और वन साइन थीटा इधर, जिधर थीटा उधर कॉस है ना, ये वन था तो थीटा इधर था तो कॉस थीटा इधर और साइन थीटा इधर हो गया। सो हम लोगों ने निकाल लिया tangential unit vector. तो चलिए अब फिर से क्विक रिकैप कर लेते हैं और इसे याद करने के मेथड देख लेते हैं। सो radial unit vector क्या आया, cos theta I cap plus sine theta J cap. और tangential unit vector अगर हम भुला भी जाएंगे तो तुरंत निकाल लेंगे, तो डायरेक्ट कॉफिशिएंट को क्या कर लेंगे, एक्सचेंज कर लेंगे, ठीक है। मीन्स जे का कॉफिशिएंट और आई का coefficient, means sine theta I cap और कॉस थीटा जे कैप। और डायरेक्ट देख लेंगे कि इसका आई जो होगा, जो एक्स में इसका इमेज होगा वो माइन निगेटिव की तरफ होगा, मीन्स निगेटिव एक्स एक्सिस में होगा, तो एक्स का कंपोनेंट माइनस हो जाएगा और ये प्लस का प्लस रह जाएगा, ठीक है। तो बहुत आसानी से हम लोगों ने निकाल लिया। अब इसके डायरेक्शन पे भी थोड़ा फोकस कर लेते हैं कि रेडियल वेक्टर कौन है, ये means from centre to the point, ये है रेडियल वेक्टर और radial unit vector और ये टेंजेंट वेक्टर, ठीक है। और जब लिखा हुआ रहेगा माइनस ई आर, ठीक है, मीन्स जो ये पॉइंट ओ से मीन्स ओरिजिन से पी था, जो पी से अब क्या हो जाएगा ओ, वो हम लोग क्यों बता रहे हैं वो मैं अभी बता देता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में हम वो भी देखेंगे। क्योंकि देखिए जब हम लोग एक्सेलरेशन निकालेंगे ना तो एक मैग्नीट्यूड आएगा जिसमें माइनस ई आर आएगा, means negative unit vector. Means क्या हम लोग देख सकते हैं कि जो यूनिट वेक्टर था वो क्या था, from origin to the peripheral, और माइनस लगा देने से अपोजिट हो जाएगा, means point to the centre, means toward the centre. और वो हम लोगों ने जो माना था वो क्या था, outside the centre, means outward the centre. इतना समझ में आया। तो चलिए अगले वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेलोसिटी निकालेंगे और एक्सेलरेशन को ड्राइव करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इस वीडियो का कंटेंट अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ कर बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना और इसे अपने दोस्तों को प्लीज़ शेयर कर देना। हम लोग मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। Thank you for watching.